ग्रेचुटी, पेंशन, रिट्रेंचमेंट, कंपेंसेशन के बाद अब हमें यहाँ पर सेक्शन टेन, टेन सी, जिसमें वॉलेंट्री रिटायरमेंट कॉम्पेंसेशन के बारे में बताया हुआ है। देखिए, रिट्रेंचमेंट कंपेंसेशन में क्या होता है कि एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को उसकी सर्विस से टर्मिनेट कर देता है, जिसको हम बोलते हैं यहाँ पर रिट्रेंचमेंट कंपेंसेशन। ठीक है, और वॉलेंट्री रिटायरमेंट का मतलब ये होता है कि एम्प्लॉय अपनी खुद की इच्छा से जहां पर वो काम कर रहा है वो वहां से काम छोड़ देता है। ठीक है, ऐच्छिक अवकाश ग्रहण करना, अपनी इच्छा से यहाँ पर कंपनी छोड़ देना, अपनी इच्छा से यहाँ पर एम्प्लॉयर के यहाँ पर जो काम कर रहा था उसको वहां से छोड़ देना, इसको बोलते हैं वॉलेंट्री रिटायरमेंट। ठीक है, स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति। तो जब किसी एम्प्लॉय ने अपने एम्प्लॉयर से यहाँ पर अपनी खुद की इच्छा से रिटायरमेंट ले लिया, ठीक है, जो रिटायरमेंट की डेट थी उससे पहले ही उसने रिटायरमेंट ले लिया, और उस समय एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को जो कंपेंसेशन का पेमेंट करता है, जो क्षतिपूर्ति का पेमेंट करता है, तो वो जो अमाउंट एम्प्लॉय को मिलने वाला है अपने एम्प्लॉयर से, वो अमाउंट एम्प्लॉय के लिए कितना एग्जाम्प्ट है, कितना टैक्सेबल है, उसको लेकर के सेक्शन टेन सबसेक्शन टेन सी में प्रोविजन बताए हुए हैं। तो इसके लिए हमको यहाँ पर कुछ कंपैरिजन करना होगा। ठीक है, चार अमाउंट में हमको कंपैरिजन करना है। इन चारों में जो लेसर अमाउंट होगा वो एम्प्लॉय के लिए एग्जम्प्ट रहेगा और रिमेनिंग अमाउंट टैक्सेबल रहेगा। ठीक है, चलिए सबसे पहले इसमें क्या देखते हैं हम, जैसे एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड, जब एम्प्लॉय अपनी इच्छा से यहाँ पर रिटायरमेंट लेता है उस समय उसको अपने एम्प्लॉयर से कितना अमाउंट एक्चुअल में प्राप्त होता है, वो हमको सबसे पहले लेना है एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड। उसके बाद three month salary for each complete year of service, सेवा के प्रत्येक वर्ष के लिए तीन महीने का वेतन। इसका मतलब ये है कि एम्प्लॉय ने अपने एम्प्लॉयर के यहाँ पर कितने समय तक काम किया, number of year of service, सेवा के वर्ष, प्रत्येक वर्ष के लिए थ्री मंथ सैलरी का हमको यहाँ पर कैलकुलेशन करना है। ठीक है, अगर उसने फिफ्टीन इयर्स काम किया है तो फिफ्टीन इयर्स के अकॉर्डिंग एक साल में तीन महीने की सैलरी हमको यहाँ पर निकालनी है।
अब सबसे पहले हम जैसे ग्रेचुटी, पेंशन, रिट्रेंचमेंट, कंपनसेशन में हमने यहाँ पर देखा सैलरी का मीनिंग हर जगह पर अलग-अलग होता है। तो वॉलेंट्री रिटायरमेंट कंपनसेशन वाले केस में सैलरी का कैलकुलेशन कैसे होगा, देखिए जब वो रिटायरमेंट लेता है अपनी इच्छा से, उस समय एम्प्लॉय की सैलरी कितनी थी, जिसको हम बोलते हैं लास्ट मंथ सैलरी। ठीक है, सैलरी में कौन-कौन से आइटम, कौन-कौन से अमाउंट हमको इंक्लूड करने हैं, तो मीनिंग ऑफ सैलरी में basic salary plus DA as per terms of employment plus commission on sales percentage basis. तो जब हम यहाँ पर सैलरी का कैलकुलेशन करेंगे तो सबसे पहले हमको ये देखना है कि सैलरी का कैलकुलेशन मतलब सैलरी कौन सी लेनी है आपको। कभी-कभी हम सैलरी लेते हैं यहाँ पर जिस मंथ में रिटायरमेंट होता है उसके पहले के तीन महीनों की, उसके पहले के टेन मंथ की। तो वीआरएस वाले केस में हमें यहाँ पर जो सैलरी लेनी है वो लास्ट मंथ सैलरी लेनी है। लास्ट मंथ सैलरी का मतलब जब रिटायरमेंट होता है वॉलेंट्री, उस समय एम्प्लॉय को अपने एम्प्लॉयर से, कर्मचारी को अपने नियोक्ता से कितना वेतन मिल रहा था वो हमको यहाँ पर सैलरी के रूप में लेना है। और सैलरी में क्या-क्या हम शामिल करेंगे, तो सैलरी में बेसिक सैलरी आना है plus DNS allowance. DNS allowance महंगाई भत्ता जो सेवा शर्तों के अनुसार होता है, प्लस कमीशन ऑन सेल्स जो परसेंटेज बेसिस पर कर्मचारी को मिलता है। तो मीनिंग ऑफ सैलरी के बाद अब हमें यहाँ पर जैसा मालूम है कि जितने ईयर एम्प्लॉय ने वहां पर काम किया उसके लिए तीन महीने की सैलरी हमको कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पर जब नंबर ऑफ ईयर हम काउंट करेंगे, वर्षों की संख्या जब हम काउंट करेंगे तो हमको कंप्लीट ईयर ऑफ सर्विस लेना है। कंप्लीट ईयर ऑफ सर्विस का मतलब यह है कि अगर कोई, अ, मंथ फ्रैक्शन में आता है, मान लीजिए यहाँ पर, अ, ट्वेंटी फाइव ईयर्स टेन मंथ, तो टेन मंथ हमको इग्नोर करना है। ट्वेंटी फाइव ईयर हम कैलकुलेशन में लेने वाले हैं। जब तक बारह महीने का पूरा टाइम इसमें नहीं होगा हम उसको एक साल कंसिडर नहीं करेंगे। ठीक है, तो वर्षों की संख्या जब हम यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे उस समय हमें यहाँ पर पूरे बारह महीने का एक ईयर लेना है। ठीक है, तो हमारा जो सेकंड नंबर का पॉइंट है, three month salary for each complete year of service, सेवा के प्रत्येक पूर्ण वर्ष के लिए तीन महीने का वेतन हमें लेना है। और सैलरी के लिए हमने देखा यहाँ पर last month salary, salary include basic salary plus DA plus commission on sales.
ठीक है, एंड 12 मंथ को हमें यहाँ पर 1 ईयर कंसिडर्ड करना है। सेकेंड नंबर पॉइंट को समझने के बाद फिर हमें देखना है salary of remaining period of service. Salary of remaining period of service का मतलब ये होता है कि मान लीजिए कि एम्प्लॉय 60 साल की एज में रिटायर होने वाले थे, लेकिन उन्होंने अपनी इच्छा से जब वो 52 इयर्स के हुए तब कंपनी से उन्होंने वीआरएस ले लिया, अपनी इच्छा से यहाँ पर रिटायरमेंट ले लिया। तो यदि वो कंपनी में कंटिन्यू काम करते, निरंतर काम करते, तो वो 8 साल तक और काम करते। तो इन 8 वर्षों में, इन 8 इयर्स में उनकी सैलरी कितनी होती, वो हमको पॉइंट नंबर थर्ड में लेना है। Salary of remaining period of service, ठीक है, सेवा के बचे हुए वर्षों में उनको कितना वेतन मिलता यदि वो वहां पर सर्विस कंटिन्यू करते नॉर्मल रिटायरमेंट की डेट तक। ठीक है, अब इसको समझने के लिए हमको एक क्वेश्चन यहाँ पे लेना है। तो थर्ड नंबर का पॉइंट क्या है, salary of remaining period of service, सेवा के जितने वर्ष बचे हैं उन वर्षों में उन्हें कितना वेतन मिलता यदि वो सर्विस कंटिन्यू करते हैं। ठीक है, पॉइंट नंबर 4 है इसमें यहाँ पर मैक्सिमम रुपीज 5 लाख रुपीज। तो इस तरह से हमको 4 अमाउंट में यहाँ पर कैलकुलेशन करना है। एक बार हम फिर से देख लेते हैं यहाँ पर। सबसे पहले एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड, एम्प्लॉय को अपने एम्प्लॉयर से जब उसने वहां से वीआरएस लिया, वीआरएस का मतलब वॉलेंट्री रिटायरमेंट स्कीम, जब उसने वीआरएस लिया तब कितना अमाउंट उसको क्षतिपूर्ति के रूप में प्राप्त होता है। सेकेंड अमाउंट आएगा हमारा 3 month salary for each complete year of service, सेवा के प्रत्येक पूर्ण वर्ष के लिए 3 महीने का वेतन। जब हम सैलरी का यहाँ पर कैलकुलेशन करेंगे 3 महीने की, तो सबसे पहले हमें देखना होगा कि लास्ट मंथ में एम्प्लॉय की सैलरी कितनी थी। सैलरी के अंदर हमको यहाँ पर basic salary plus DA as per terms of employment plus commission on sales percentage basis पर लेना होगा। 12 मंथ को हमको 1 ईयर कंसिडर्ड करना होगा। ठीक है, थर्ड नंबर का पॉइंट है salary of remaining period of service. यदि कंटिन्यू, यदि एम्प्लॉय उस कंपनी में एम्प्लॉयर के यहाँ पर अपनी सर्विस को कंटिन्यू करता तो कितने टाइम तक उसको सैलरी मिलती, वो सैलरी हमको यहाँ पर लेना है। और मैक्सिमम है यहाँ पर 5 लाख रुपीस की लिमिट। इन चारों में हम कंपैरिजन करेंगे, इन चारों अमाउंट में जो सबसे लेसर अमाउंट होगा वो एग्जम्प्ट माना जाएगा and remaining amount will be taxable.
वॉलेंट्री रिटायरमेंट कंपेंसेशन के प्रोविजन को समझने के बाद अब हम यहाँ पर उसकी एक प्रैक्टिस प्रॉब्लम करते हैं, सॉल्व करते हैं। देखिए, Mister X received rupees six lakh on voluntary retirement from service. Mister X अपनी इच्छा से यहाँ पर किसी फर्म से, किसी कंपनी से रिटायर होते हैं और उन्हें छह लाख रुपए का पेमेंट फर्म से, कंपनी से, अपने एम्प्लॉयर से प्राप्त होता है। नॉर्मल एज जो रिटायरमेंट की है वो सिक्सटी ईयर्स है, ठीक है। नॉर्मल एज कितनी रिटायरमेंट की? साठ वर्ष है। Mister X who was forty five at the time of retirement had completed twenty years of service. Mister X ने उस कंपनी के अंदर ट्वेंटी ईयर्स काम किया, बीस साल उन्होंने काम किया और उनकी जो एज है वो फोर्टी फाइव ईयर्स की हो चुकी थी जिस समय उन्होंने रिटायरमेंट लिया, ठीक है। बेसिक सैलरी हमें यहाँ पर दी हुई है ten thousand per month, DNS allowance दिया हुआ है सिक्स थाउजेंड पर मंथ, छह हजार रुपया प्रति माह, और ब्रैकेट में लिखा हुआ है कि ये जो छह हजार रुपये का डीए इनको मिलता है उस छह हजार रुपये के डीए में से फिफ्टी परसेंट डीए जो है वो सेवा शर्तों के अनुसार है, मतलब as per terms of employment. उसके बाद एचआर दिया हुआ है इसमें यहाँ पर house rent allowance three thousand per month, conveyance allowance दे रखा है इसमें यहाँ पर आठ हजार per month. Calculate taxable amount of VRC, मतलब वॉलेंट्री रिटायरमेंट कंपेंसेशन के नाम पर इन्हें जो छह लाख रुपए का अमाउंट मिला है इसमें से कितना अमाउंट एग्जम्प्ट है, कितना टैक्सेबल है, ये कैलकुलेशन हमको समझना है, ठीक है। चलिए हम इसको समझते हैं। जैसा सेक्शन टेन टेन सी के अंदर हमें यहाँ पर दिया हुआ है कि चार अमाउंट में हमको कैलकुलेशन करना है, ठीक है। सबसे पहले पहला अमाउंट हमारा है एक्चुअल कंपेंसेशन रिसीव्ड, मतलब वास्तव में एम्प्लॉय को कितना अमाउंट मिलता है, छह लाख रुपया। इसको बोलते हैं एक्चुअल अमाउंट रिसीव्ड, वास्तव में प्राप्त राशि रुपीज सिक्स लाख। सेकंड जो है वो इसकी मैक्सिमम लिमिट है पांच लाख रुपए, ठीक है। अब जो है दो पॉइंट जिसमें हमको यहाँ पर एक प्रॉपर कैलकुलेशन करना होगा। जैसा अभी हमको हमने प्रोविजन देखा था three month salary for each complete year of service. तो सबसे पहले हमको ये वाला कैलकुलेशन यहाँ पे करना है, थ्री मंथ सैलरी। तो सबसे पहले देखिए आप यहाँ पर सैलरी का मतलब क्या होता है। सैलरी का मतलब होता है कि जिस समय इनका वहां से वॉलेंट्री रिटायरमेंट होता है उस समय उस महीने उन्हें वहां से कितनी सैलरी मिल रही थी, ठीक है। और सैलरी में हम यहाँ पर तीन आइटम कवर करने वाले हैं। पहला आइटम होता है बेसिक सैलरी, दूसरा आइटम होता है डीएनएस अलाउंस। देखिए ये जो हम कैलकुलेशन कर रहे हैं सैलरी की, ये केवल वॉलेंट्री रिटायरमेंट कंपेंसेशन के लिए कर रहे हैं। तो सैलरी का मतलब बेसिक सैलरी हमको दे रखी है rupees ten thousand. DNS allowance question के अंदर हमें सिक्स थाउजेंड रुपीज दिया हुआ है पर मंथ, लेकिन इस छह हजार रुपए में से हमें केवल फिफ्टी परसेंट ही लेना है, क्योंकि डीए दो तरह के होते हैं हम जानते हैं, एक तो नॉर्मल डीए जिसको हम बोलते हैं और दूसरा होता है DA as per terms of employment, मतलब सेवा शर्तों के अनुसार। तो चूंकि क्वेश्चन में यहाँ पर मेंशन किया हुआ है कि 50% डीए जो है वो सेवा शर्तों के अनुसार है, as per terms of employment है, इसीलिए जब हमने यहाँ पर सैलरी का कैलकुलेशन किया तो डीए के नाम पर हमने केवल तीन हजार रुपये का अमाउंट ही लिया है। तीसरा अमाउंट होता है जो हम यहाँ पर सैलरी में कवर करते हैं इस कैलकुलेशन के लिए, कमीशन ऑन सेल। अब क्वेश्चन के अंदर हमको कहीं पर भी कमीशन का अमाउंट नहीं दिया हुआ है, इसलिए उसको हम नहीं ले सकते। तो सैलरी का मीनिंग हमने कितना, हमने कितना कैलकुलेट किया सैलरी, रुपीस थर्टीन थाउजेंड, तेरह हजार रुपये, ठीक है, तेरह हजार रुपये सैलरी। कौन से समय की सैलरी है, लास्ट मंथ सैलरी। चलिए अब हम बात करते हैं यहाँ पर, अब हमें ईयर ऑफ सर्विस यहाँ पर देखने होंगे। तो क्योंकि क्वेश्चन के अंदर यहाँ पर कंप्लीट ईयर ऑफ सर्विस दिए हुए हैं ट्वेंटी, तो हमें करना क्या है, जैसे हमारा जो फॉर्मूला है three month salary for each complete year of service, सेवा के प्रत्येक पूर्ण वर्ष के लिए तीन महीने का वेतन। तो एक महीने की सैलरी कितनी आई थी हमारे यहाँ पर थर्टीन थाउजेंड, उसको किससे मल्टीप्लाई करना है, तीन से, और फिर किससे मल्टीप्लाई करना है, नंबर ऑफ ईयर, वर्षों की संख्या जो हमको दे रखी है बीस, मल्टीप्लाई किया तो हमारा अमाउंट आता है सेवन लाख एट्टी थाउजेंड, सात लाख अस्सी हजार रुपया। ठीक है, लास्ट वाला पॉइंट जो है वो होता है कि यदि वो एम्प्लॉय, यदि मिस्टर एक्स कंपनी में कंटिन्यू काम करते तो उनका रिटायरमेंट कब होता, जब उनकी एज सिक्सटी इयर्स होती। उन्होंने कौन सी एज में रिटायरमेंट ले लिया, फोर्टी फाइव ईयर में। रिटायरमेंट नहीं लेते तो कितने साल तक काम करते, जब वो सिक्सटी ईयर के हो जाते। इसका मतलब उन्होंने पंद्रह साल पहले ही रिटायरमेंट ले लिया। तो ये जो फिफ्टीन इयर्स का टाइम पीरियड है इसको बोलते हैं remaining period of service, remaining period of service. ठीक है, अब हमें कैलकुलेशन करना है कि अगर ये पूरे पंद्रह साल और काम करते तो इन पंद्रह सालों में इनका वेतन कितना होता, जिसको हम बोलते हैं salary of remaining period of service. तो कैसे करेंगे कैलकुलेशन, देखिए एक महीने का वेतन है, एक महीने की सैलरी थर्टीन थाउजेंड, बारह से मल्टीप्लाई किया, एक साल की सैलरी निकल गई। कितने साल बाकी थे? पंद्रह साल। फिर पंद्रह से मल्टीप्लाई किया। तो अगर वो उस कंपनी में कंटिन्यू काम करते तो उनको twenty three lakh forty thousand का पेमेंट और मिलता। ठीक है, चलिए अब हम इन चारों अमाउंट में कंपैरिजन करेंगे। Rupees six lakh, rupees five lakh, rupees twenty three lakh forty thousand, rupees seven lakh eighty thousand, whichever is less. ठीक है, तो इन चारों में सबसे लेसर अमाउंट है फाइव लाख रुपीज। तो पाँच लाख रुपया एग्जम्प्ट अमाउंट माना जाएगा। अब हमें टैक्सेबल अमाउंट का कैलकुलेशन करना है। ठीक है, तो जितना अमाउंट इनको मिला था उसमें से यदि हम एग्जम्प्ट अमाउंट को माइनस कर दें तो हमें यहाँ पर टैक्सेबल अमाउंट का पता चल जाता है। तो six lakh minus five lakh rupees one lakh taxable. ठीक है, तो किस तरह से हमको करना है क्वेश्चन इसमें यहाँ पर सबसे पहले तो आपको यहाँ पर देखना है कि हमें कंपैरिजन किस किस में करना है। Actual amount received, maximum amount, salary of remaining period of service and three month salary for each complete year of service. ठीक है।